Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक बौद्ध धर्म, उत्पत्ति और विकास की ऑडियो रिकॉर्डिंग। ऑडियो कॉपीराइट 2022 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। बौद्ध धर्म, उत्पत्ति और विकास। लेखक के एन उपाध्याय। प्रकाशक J C Sethi, secretary Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, Punjab. Copyright 2014 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित, पहला संस्करण 2014। विषय सूची। Praakathan. लेखक की ओर से। एक, भूमिका। दो, महात्मा बुद्ध का जीवन एक प्रेरणा। तीन, महात्मा बुद्ध और त्रिकाय का सिद्धांत। चार, मनुष्य जीवन। पाँच, संसार की अनित्यता। छह, आत्मा और परमात्मा के प्रति बौद्ध दृष्टिकोण। सात, प्रज्ञावान गुरु। आठ, निर्वाण प्राप्ति का मार्ग। नौ, शब्द तथा प्रकाश के आंतरिक अनुभव। दस, हठयोग, कर्मकांड और जाति व्यवस्था की निस्सारता। उपसंहार। श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ बुद्ध को, जिनकी तेजस्विता अकल्पनीय है, जिनका चित्त राग रहित है और जिन्होंने अपनी करुणा से उस धर्म का उपदेश दिया है जो अकथनीय है। नागार्जुन। Praakathan. बौद्ध धर्म उत्पत्ति और विकास में बौद्ध धर्म के उपदेश का एक ऐसी शाश्वत विचारधारा के रूप में अध्ययन किया गया है जो सत्य की प्रत्येक गहराई से की गई खोज को एक ही मूल आधार से जोड़ती है। इसके लेखक प्रोफेसर के एन उपाध्याय ने पाली तथा संस्कृत जैसी प्राचीन भाषाओं का अध्ययन किया है और भारतीय दर्शन शास्त्र में वे विशेष रूप से पारंगत हैं। इसके अतिरिक्त वे कई वर्षों से सुरत शब्द योग यानी आत्मा को शब्द के साथ जोड़ने का योग के पूर्ण सद्गुरुओं की परंपरा के भी संपर्क में रहे हैं। इस पुस्तक को लिखने में लेखक ने बौद्ध धर्म तथा इसके मुख्य धर्म ग्रंथों का उनके मूल रूप में अध्ययन करते हुए अपनी विद्वत्ता तथा साथ ही आध्यात्मिक मार्ग के संबंध में अपने निजी ज्ञान का पूर्ण परिचय दिया है।
अगर हम विश्व के महान धर्मों में से किसी भी धर्म की गहराई में जाएं तो हमें पता चलेगा कि इनमें कितनी समानता है। सभी धर्म मानते हैं कि वह परम सत्य अनादि है। वह समय तथा भौतिक पदार्थों की सीमाओं से परे है। इस प्रकार सत्य शाश्वत है। वह सभी वर्गों के लिए तथा सभी समय में एक समान रहता है। सभी धर्म ग्रंथों ने और उन सभी ने जो सत्य की खोज में निजी तौर पर लगे रहे, इस परम सत्य को अवर्णनीय कहा है, जो मन तथा शब्दों की सीमाओं से परे है। महात्मा बुद्ध का तथा अन्य आध्यात्मिक विभूतियों का सबके लिए यही संदेश है कि युगों से पूर्ण ज्ञान प्राप्त गुरु इस संसार में आते रहे हैं और उनका संदेश बिना किसी भेदभाव के सबके लिए एक समान है। पूरे विश्व के लिए सभी एक ही सत्य की ओर संकेत करते हैं। सभी करुणा, प्रेम और अहिंसा को ही जीवन का आधार मानते हैं और सभी का कहना है कि इस प्रेम को कोई भी पा सकता है और यह सबके लिए उपलब्ध है। अन्य प्रचलित आध्यात्मिक विचारधाराओं के समान बौद्ध धर्म में भी इस बात पर बहुत अधिक बल दिया गया है कि बुद्धि तथा शब्दों से परे उस परम सत्य का ज्ञान प्राप्त करने और उसका साक्षात्कार करने के लिए नियमित रूप से आंतरिक अभ्यास करना तथा इसके लिए अथक प्रयास करना अत्यंत आवश्यक है। इस ऑडियो पुस्तक को प्रस्तुत करते हुए हम आशा करते हैं कि सत्य का ज्ञान प्राप्त करने में यह ऑडियो पुस्तक सहायक सिद्ध होगी। J C Sethi, secretary, Radhaswami Satsang Beas.